सब लोग बढ़िया होंगे सो इस वीडियो में हम कंटिन्यू करेंगे पॉजनस और नौन पॉजनस स्नेक्स की बारे में सो एसी एफ की एक्जाम डेट जो है वो आ चुकी है फैबररी 22nd से 1st मार्श तब एक्जाम रहेंगे ताम टेवल भी तक आया नहीं है पर देट आ गही है चलो स्टाट करते हैं सबने रेखे होंगे पॉजनस अर इलाउगेट ए वो यह नहीं हां अब लगभग सब नहीं होने रखे हम भी तरहरीं और मिल जाएंगे जबकि snakes जो है वो काफी कुछ lizards से resemble करते है anatomically लेकिन वो उनसे काफी different होते है So, एक notable difference जो है वो यह है कि snake की ability होती है to swallow preys several times larger than their own diameter है ना, जैसे python वगरा एक बड़े से deer वगरा को बुचा है, they swallow as they pray So, उसके अलावा इन में क्या है कि विल्कुल भी limbs नहीं होते है इन में paired limbs नहीं है Scales जो है इस तरह से regular होती है कि उनको जो है taxonomy में जो है use किया जाता है And, इनकी जो scaly epidermis है इसको यह क्या करते है usually they shed और एक ही piece में जो है इसको shed करते है ऐसा नहीं कि टुक्डो टुक्डो में एक ही piece में जो से हम कैंचुली कहते है Hindi में तो उसको यह shed करते है पनी skin को और इस process को जो है Malting या पर Icdysis कह सकते है कहते है और इनकी जो tongue है जो कि बटी वही रहती है Bifed tongue जो है वो sensitive होती है towards odor यानि smell के लिए और उसके अलावा vibrations को भी जो है यह महसूस करते है तभी जो साप है अपनी जीव जो है बार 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 निकालता है क्योंकि उसे एक तो सुगन उसे महसूस होती है और दूसे जो है Vibrations महसूस होती है क्योंकि वह सुन नहीं सकते है So most snakes जो है So यह जो है क्या है एक sense organs की तरह काम करती है इनके And most snakes जो है वह non-poisonous to humans And यह rather जो है They destroy harmful rodents and insects and so forth So यह valuable है हमारे लिए So पहले हम देखेंगे non-poisonous snakes जो है वह कौन से है So यह चाहे poisonous हो चाहे non-poisonous हो इनको देखने में डर तो लगता है But हमें जानना जरूरी है कि कौन से जो है वह poisonous नहीं है And कौन से हमारे लिए अगर हम उनको छेड़ेंगे तभी वह हमको attack करेंगे So non-poisonous snakes में सबसे पहला है Typhlops Typhlops जो है वह small burrowing snake है यह blackish-brown in color होते है Usually 175-180 cm long यह दिख रहा होगा यहां पर Warm-like होते है खीडे जैसे So इसलिए earthworm जैसे दिखते हैं इनको warm snake नाम दियागा है इनकी tail यहां पर blunt है या तो conical रहेगी या फिर end in spine Blunt tail है So body में Scales है Small, uniform and semi-circular Scales होती है Blunt snout Covered रहता है with shield Eyes जो है इनमें दिखती नहीं है काफी वेस्टिशल टाइप की eyes है इनकी So eyes जो है हमें यहां पर दिख नहीं रही है So vestigial eyes है इसलिए इनको जो है Common name है इनका blind snakes यह hidden रहती है Beneath the shiny scales काफी shine कर रहा है So Shiny scales के इसलिए इसको blind snake कहते है Teeth जो है इसके lower jaw में absent होते है यह harmless है and feeds on insect larva and termites पर यह feed करता है और इसके जो तो दो species जो common है इंडिया में पहला है Typhlops braminus and Typhlops thrustroni So यह दो species जो है इंडिया में बहुत common है इसकी इस जो है इंड़ा यह जो है It is a A और स्नेक भी कहते हैं और इसके टीथ जो है दोनों जों में होते हैं अपर और लोवर दोनों जों में पाये जाएंगे और यह भी भी पारस है यान लाइफ बर्थ देता है अपने बच्चों को और कॉमन एक्जाम्पल जो है इसका है वो युरॉप टैलिस ग्रैंड इस पर फ Kopf Day को जो है पर पहर फक्रषोफ अटिए जैसे की हम इंडियंग शभा जाओ जो है इसका नाम है इसका नुख है जो है वो ग्रीयों ग्रीक्रा ज़ह जो है लेको छा इसका जो है अग्राहित है रोन जो होता अछь जीग को है जो है लोने and head shields are regular and उसके अलावा इसकी जो तेल आइस जो है इसकी large है अबे दिख रही है यहां पर large eyes है जो पहले बैले तो उनमे जो है reduced rise थी and tail जो है it forms more than one third of the body यहनी one third से जादा tail है इसकी body में and which may attain a length of 2.5 meter तक जो है इसकी length हो सकती है यह active and alert snake moving about usually during day and it feed on mammals birds frogs and often human dwellings में enter करता है in search of rat and micers ज़िए इसको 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 rat snake कहते है but यह non-poisonous है then tropedo notice tropedo notice common pond यह फिर grass snake इसे हम कह सकते है और यह frequent fresh water में पाया जाता है to feed on frogs, tod and fish इसकी बोडी जो है वो stout, cylindrical and 1 meter तक लंबी हो सकती है back जो है वो rough होती है due to keel scales इसका color जो है वो yellowish to brown with black spots जो है यहां पर यहां पर यह हो सकता है and इसकी यह जो है cobra जैसा दिखता है लेकिन यह harmless है बस उससे resemblance है इसकी लेकिन it is harmless और इसकी जो species है वो है quinacinus and यह दो इस वाली species में यह दो black streaks जो है वो they run behind the from each eyes so यह harmful snakes है then है lycodon यह इस तरह से दिखता है दिखने में बड़ा ही खतनाख लेकिन non harmful नहीं है इसको हम wolf snake कहते है यह wolf snake है and यह wolf snake है and it grows about 60 cm in length and it is slightly rich that runs along the side of abdomen and tail and यह feed करता है almost entirely on the skinks यह एक तरह की lizard है skinks जो है so इसकी जो maxillary fangs है यह grooved नहीं होते बट यह adapted रहते to catch this slippery जो skinks है जो lizards है इनको catch करने के लिए adapted रहते इनके maxillary fangs and इसका color जो है वो brown होता है above which the white crossbars यहां दिखरी हमको यहां पर crossbars जाहिए and इसका coloration जो है इसको कापी similar है to poisonous crate क्योंकि यह similar लगते हैं हमको to the poisonous snakes तो इसलिए confusion हो जाता है और people usually kill them so यह लेकिन यह poisonous नहीं है यह दिखता उसके जासा है crate जासा लेकिन है नहीं lycodon olicus okay next uh non poisonous snake है वो है dendrophys इस तरह का पतला साप होता है यह tree snake है and very elongated and cylinder जैसे दिख रहा है आपको बहुत प्लमबा सा पतला सा compressed and about 2 meter long है यह head जो है इसका देको depressed होता है and snout obtuse पुपल इसके rounded है यहां दिख रहा है हमको and और nostril जो है वो separate होता है vertebral scale जो है वो enlarged होती है यह diurenal होता है and feed on lizards and frogs and posterior maxillary teeth जो है इसमें grouped नहीं होता है okay next है dry office यह इसको हम विप snake कहते है विप जासा होता है and excessively cylindrical body होती है with cord of a web and prehensile tail होती है head इसका narrow है along with a tapering snout यहां दिख रहा हमको green color का होता है प्यूपिल इसकी horizontal है and posterior maxillary teeth है यह grouped होते है color इसका green है दिख रहा हमको vivi paris होते हैं यह and feed on small reptiles and birds यह non poisonous होते हैं लेकिन इनका saliva वह weakly poisonous होता है और यह small animals को kill कर सकता है okay so यह यह याद रखना कि किसका saliva जो है वह weakly poisonous है दो यह non poisonous snake है तो हो है dry office next is python python सबने देखा होगा अजगर इंडियन अजगर जो है यह largest non poisonous snake है और यह family body को belong करता है python जो है वह oviparous होते है यह egg देते हैं and boas are oviparous होते है so large species है largest species है यह and python raticulars of south east asia grows above to over 10 meter तक यह यह लंबे हो सकते है और जो anaconda है वह यह फिर anaconda water वह यह फिर anaconda जो है वह जो south america में पाया जाते है they are 8 meter तक यह लंबे हो सकते है so Indian python जिसे हम python homorulus कहते है commonly अजगर का जाता है यह 6 meter तक यह लंबा हो सकता है यह forest में रते हैं टी के ऊपर और बॉडी इनगी प्लंप होती है sluggish होते हैं head depressed होता है with the truncated snout tail short होती है and prehensile होती है and pupil vertical होते हैं and adult में जो है claw या फिर spur होते हैं on either side of cloaca and representing vestigial hand limbs so dorsally and the anterior half of the head wear shields and posteriori half scales or diamond shape के यह यहां पर प्रेजन रहते हैं dark brown green spots जो है mark होते हैं body पर and brown spear like mark is present over the head yeah and यह feed करता है on birds and mammals which are suffocated in its coil and पहले उनको यह thumb goat के मारते हैं then उनको जो है swallow कर देते हैं and last जो non poisonous snake है वो है eryx यह से हम sand bova भी कहते हैं यह फिर dhumbi इसकी यह tail है और यह इसका head है पता नहीं चलता है कि कौनसी head और कौनसी tail है इसले दो मुहा ऐसे कहते है dhumbi कहते है यह जो है मिलता है हमको in dry sandy plains and hills in India and इसकी slendical body जो है वो 1 meter long हो सकते with indistinct head and blunt stout इसकी tail जो है वो small होती है non prehensile होती है thick and bearing a false resemblance to the head so इसको common name जो है double headed snake यह पर dhumbi कहा है और color जो है इसका brown है and covered रहता with small scales इसमें जो है conical prominence दिखाई दिती है in a groove on either side of cloaca present as a rudimentary hind limbs तो किसमें rudiment limbs मिलते हैं एक तो python में और एक बूसरा eryx यह फे sand boa जो है इसमें so eryx johnny एक non poisonous snake है and it feeds on rats, mice and squirrels जो कि यह जो है उसको kill करता है पहले construction से and then swallows and another species eryx conicus है इंडिया में पारे जाती है so that's it for this video next video में हम Poisonous Snakes के बार में पढ़ेंगे तक अच्छे से पढ़ाई की जबना ख्याल रखे all the best thank you